गुट मॉर्निंग स्टुडेंट वेलकम टू S.J.E.C.E. क्लासेज आज हम हिंदी साहित में कक्षा साथ की वाटिका पुस्तिका की भारत भूमी नामक कविता को पढ़ने जा रहे हैं इस कविता के जो रशनाकार हैं वे श्री R.C. प्रसाथ सिंग जी हैं प्रस्तुत कविता में कवी ने अपने देश की भूमी यानि हमारी जो जन्म भूमी है भारत भूमी उसके बारे में हमें बताया है भारत भूमी के बारे में आप सभी जानते हैं क्योंकि हमने सब ने इस देश में ही जन लिया है तो हमें अपने देश को सब के पता है कि हमारा देश कैसा देश है सभी भाशाओं का मिश्रण, सभी संसकतियों का मिश्रण और एक अनूठा संसार हमारा देश माना जाता है जहांकि सुन्दर्ता जहांकि हर प्रकतिकी धरोहर या हमारी सांस्कतिक धरोहर हर चीज की को दूसरे देश के लोगों को आकरशित करती है तो चलिए अब हम पढ़ते हैं भारत भूमी सारे जग को पत दिखलाने वाला जो धरोतारा है भारत भूमी ने जन्म दिया या सवभाग हमारा है सारे जग को पत दिखलाने यानि हम धन हैं कि हमने ऐसे देश में जन्म लिया क्योंकि हमें अपना सवभाग मानना चाहिए कि हमारा जन्म भारत देश में हुआ है यह वो ऐसी धर्ती है यह कह लिजे इसकी मिट्टी इतनी पावन है कि यहाँ पर कई महापुर्षों ने जन्म लिया है और जैसे आपने पहली पंक्तिम पड़ा सारे जक्कोपत दिखलाने वाला जो दूतारा है कि इस धर्ती पर ध्रू को आप सभी ने कहानी सुनी होगी फिर भी हम बता देते हैं कि हमारे देश में एक राजा हुए थे राजा उत्तान पाद उनकी दो रानिया थी रानी सूरची और रानी सुनी थी तो ध्रू जो थे वो रानी सुनी थी के पुत्र थे अपने छोटी माता के तिरिसकार और पिता की गोद में ना बैट पाने के कारण और महल से वो चले गए और उन्होंने सोचा द्रण निश्चर किया या उनके अंदर वो छोटे से बालक थे आट नौ वर्स के छोटा सा बालक जिसके मन में आत्म विशुवास की कोई भी कमी नहीं थी उसने सोचा कि अगर इस पिता की जन्म देने वाले पिता की गोद में मेरे लिए स्थान नहीं है तो मैं उस परम पिता इश्वर जिसने इस धर्ती को बनाया है उसकी गोद में जा करके बैठूंगा और उन्होंने तपस्या करने के पश्चात इश्वर यानि श्री नारायन की गोद में उस्थान पाया उनके इसी आत्मिस्वास को जानकर उनके इसी कठिन परिश्रम को देखकर इश्वर ने प्रिशन होकर उन्हें ये वर्दान दिया था कि जब तक ये धर पर देखते हैं वो आज भी हमें वैसे ही चमकता हुआ दिखाई देता है तो सारे जग को पत दिखलाने और वो ध्रूतारा कहां से अत्पत्ति होई हमारे देश भारत से तो हमारा देश ऐसा देश है जिस पे जन्म ले करके कई लोगों ने अपने आपको धन्न किया है धूप खुली है खुली हवा है सौरोगों की एक दवा है धूप खुली यानि हमारे देश में कहीं तो धूप है कहीं खुला उन्मकत वातवरन क्योंकि यही एक ऐसा देश है जहां की प्रकति अपने रूप को बदलती रहती है यानि ये मान लिजे कि रितु जो है याँ पे ये नए-ने रूप को धारण करके आती है जैसा कि आप जानते हैं कभी यहां गर्मी तो कभी सर्दी कभी बसंत की हर्याली तो कभी वर्शा की भूंदे ये सब हमारे देश्क में ही पाए जाती है हमारा भारत भूमी हमारी जो भारत भूमी है वो ऐसी है कि हम सभी उस देश में सब को प्यार सिखाती है सो रोगों की एक थवा है, इसकी जो मिट्टी है, इसकी मिट्टी ऐसी पतितपावन है, जिसकी जो हर रोग को अपने उपर धारण कर लेती है, कि यहां की प्रकति की मनोरम छटा हर व्यक्ति के मन को मोहती रहती है, चंदन की खुश्बूर से भीगा भीगा आचल सारा है, कि भारत की जो मिट्टी है, इसकी खुश्बूर चंदन के समान है, जो मिट्टी को पतितपावन मानते हैं, उन्हें यह पता है कि हमारा देश की जो मिट्टी है वो चंदन के समान है, जिसके कारण हमारी मात्र भूमी क का जो अचल है हमारी by भारत माता का जो आचल है वो क्या है भीगा हुआ है उस मिट्टी की या उस सुगंद से वो भरा हुआ है और उसी सुगंद से रोमान चो करके यानि कि सखो करके हम सब भारती अपने भाब को धन्य मांते हैं जन्म भूमी से बढ़कर सुन्दर कौन देश है इस धर्ती पर इसमें जीना भी प्यारा है इसमें मरना भी प्यारा है अब इन लाइनों में देखे कवी का तादपर है कि हम सब ने अपनी जन्म भूमी से प्यार किया है यानि हम सब अपनी जन्म भूमी से प्यार करते हैं जैसे हमें अपने घर से प्यार होता है हम कहीं पे भी जाते हैं लेकिन हमें सुकून कहां मिलता है अपने घर में आके घर चाहे छोटा हो चाहे बड़ा लेकिन हम सब अपने घर से प्रेम करते हैं उसी तरह हमारा देश भी हमारा घर है हम कहीं पे भी चले जाएं लेकिन जो सुगंद जो मिट्टी हमें अपने देश में देखने मिलती है वो हमें कहीं पे भी सुकुन नहीं दिलाती तो उसी तरह जन्व भूमी से बढ़कर कौन देश है इस धर्ती पर कि हम सबको अपनी भारत भूमी से बढ़कर कोई भी प्यारा नहीं है इसमें जीना भी प्यारा है इसमें मरना भी प्यारा है कि इसमें जीन आपने इतिहास में पढ़ा होगा कि कैसे हमारे बड़े बड़े सूरवीर, राजा, क्रामतिकारे उन्होंने हसते हुई अपने प्राणों की बाजी लगा दी क्यों? क्योंकि उन्हें अपने देश से प्यार था उनको मरना तो कुबूल था लेकिन अपने देश की आन को मिटा नहीं था इसी कारण वे सच्चे देश वक्त थे जिन्होंने हसते वे अपने प्राणों की बाजी लगा दी लेकिन अपने देश से गद्दारी नहीं की चाहे आंधी शोर मचाए चाहे बिजली आँख दिखाए हम न जुकेंगे हम न रुकेंगे यही हमारा नारा है अब प्रस्तुत लाइन में जैसा की कभी कहना चाह रहे हैं चाहे आंधी शोर मचाए कि हम सब भारत के लोग सब कुछ से सकते हैं लेकिन अपने देश को जुकने नहीं दे सकते हैं देश में कई आपदाय आती हैं कभी आंधी आती हैं कभी बिजली चमकती हैं कभी तूफान आते हैं कभी कुछ लेकिन क्या हम अपने देश को छोड़ के जा सकतें? नहीं. क्योंकि ये तो प्राक्ति काप्ता हैं. कभी भी आ और जा सकती हैं. तो अगर हम इस डर से अपना घर तो नहीं छोड़तें, उसी तरह से हम अपने देश को भी नहीं छोड़ सकतें. हम न जुकेंगे, हम न रुकेंगे यही हमारा नारा है अब एक तात पर इसे ये भी है कि चाहे कितनी भी मुश्यवत आए कितनी भी मुश्किलों का हमें सामना करना पड़े लेकिन हम अपने देश को नहीं छोड़ सकते बहारी जित्ती भी विपत्यां हमारे देश में आएंगे हम सब एक जुठो करके अपने देश को उन विपत्यों से निकालने का प्रयास करते रहेंगे परवत परवत पाओं बढ़ाता सागर के लहरों परगाता आस्मान में रहा बनाता चलता मन बन जारा है आप देखे इन लाइनों में कभी ने उन लोगों के लिए बताया है जिन्हों ने इस देश के गौरों को आगे पढ़ाया है यानि हमारे देशवासी हमारे भारत दूमी के जो सचे सपुत है उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी हमारा देश निरंतर तरक्की करता रहा है कैसे परवत परवत पाओं बढ़ाता यानि हमने परवत की चोटियों को नापने में कभी भी कमी नहीं की, आपने देखा ओगा न, परवत आरोहि यानि परवत आरोहन सुनते हैं आप, उन्होंने हिमाले, उन्होंने आवरेस्ट की चोटी पार की, तो यह सब इसी लिए, कि देश के पर्चम को उचा उठाया, देश के द्भज को उचा उठाया, ऐसे भी हमारे देश में भा है हमारे तेश के सच्चे वीर है कुछ कर गुजरने की जिन्म पर्वत की उचाई है बंजारे कौन होते हैं जिनका अपना कोई इस्थिर घर नहीं होता बंजारे कभी भी एक जगा इस्थित नहीं होते हैं जैसे हम लोग घर बना के रहते हैं बंजारे उस तरह से नहीं रहते हैं वे खुले आस्मान पे टेंट लगा करके रहते हैं और कहीं भी थोड़े कि शर्ट चलते रहते हैं इसके लिए क्योंकि हमें आगे बढ़ना है निरंतर आगे बढ़ना है कहा हमारी मंजील हमें पता नहीं है, उसी तरह बंजारों को भी पता नहीं होता कि उनकी Mijnजील का है, तो कभी ने अपन को बंजारे की संग्या दी कि हमारा मन меня's तो है वो आसमान में भी रहा बनाता है आसमान में इस मतलब है हमने कई ग्रह पार करें चंद्रमा पे पहुंचें अंत्रिक्ष में पहुंचें तो इस तरह से हमने आसमान में भी अपने देश का पर्चम लहराया है हमारा देश का दो ध्वज है वहां पर भी पहुंच गया औ चांद और मंगल का सपना, सच होने आता है अपना, अमर तिरंगा ध्वज उचाल कर नव्यूग ने ललका रहा है चांद और मंगल का सपना, इस लाइन से क्या आप समझ में आरा आपको कि चंद्रमा और मंगल अब जैसे कि आपको पता होगा, हमारे देश में पहले हमारे भारती जैसराकेश शर्मा, कल्पना चावला इन लोगों ने चंद्रमा पर भी जा करके हमारे ध्वज को उचा किया है यानि हमारे देश के गौरों को आगे बढ़ाया है इन्होंने वहाँ पर भी अपने देश का पर्चम आगे किया है तो इसके कारण हमारा जो तिरंगा है सच होने जाता है अब मंगल का सपना मंगल यान भी हमारे भारत से छोड़ा गया है आप सबको पता होगा तो सच होने जाता है अपना, जो भी सपना वेग्यानिकों ने देखा है, जो भी सपना उनकी आखों में था, उसे पूरा करने की वो प्रयासरत है, निरंगतर कोशिस करते रहते हैं, ऐसा नहीं है कि उन्होंने पहली बार में ही सफलता की प्राप्ति कर ली होगी, कई बार ऐस मुसीबते भी आई होंगे कि उनका कार असपल हो गया होगा, लेकिन फिर भी उन्होंने डर कर भैसे अपने कदम पीछे नहीं हटाएं, बलकि और जोश के साथ आगे बढ़ते रहें, कि हमसे ये कार अगर नहीं हुआ, तो हम इसे ही करके दिखाएंगे, अब अमर तिरंगा ध्वज उचालकर नव्यूक ने ललका रहा है, नव्यूक यानि नया जमाना, आने वाला समय, तो ध्वज उचालकर, अमर से मतलब है कि हमारा तिरंगा, हमारा रास्ट ध्वज क्या है, अमर है, उसे उचालकर, यानि अपने उमंगों के साथ, हम अपने देश के उस करके सलाम करें या उसे देखने के लिए हर वेक्ति अपने अफगरदन को उठाए जिससे कि हम अपने देश के गौरों को अपने देश के नाम को उपर उठा सकें हमारी भारत भूमी जो है ऐसे महान वीरों से सुसजित है जिनोंने अपने देश को गौरों साली बनाने के भूमी ने हमें जन्म दिया यह हमारा स्वभाग है कि हम सब इस देश के वासी हैं हमने जन्म लिया हमारे देश में किसी को भी किसी भी धर्म को किसी भी लोको को वही सम्मान प्राप्त होता है जो सब विबिने संस्टि का वा अध्भुत कलाउं का अनूठा देश है। यहाँ पे हर तरह की संस्टिक विराषत हमें मिलती है। अपनी सुंदरता के लिए भारत विश्व को अपनी ओर आकर्षित करता है। यहां के अविश्कार यहां की सुन्दर्ता हर किसी चीज छेत्र में हमें आगे लाती है जिस देश में अतिति को इश्वर के समान माना जाता है जहां पर नदियों को माता का दर्जा दिया जाता है जिस देश में हर धर्म को बराबर समान दिया जाता है ऐसा देश हमारा भारत है जहां पर जन्म लेकर के महापुर्शों ने इश्वर ने अपने आपको धन्य समझा है तो ऐसे पावन भूमी पर अगर हमने जन्म लिया है तो यह हमारा सौभाग है हम स्वभाक साली हैं कि हमने भारत भूमी में जन्म लेकर के अपने आपको गौरवानवित महशूस किया है और हम ऐसी भारत भूमी को सत सत नमन करते हैं जै जै भारत भारती कोटी कंठों से बोले जै जै भारत भारती धन्यवाद तो बच्चों आप अपनी इस कविता को सुनकर समझ कर अच्छे से सुन्दा रक्ष्णों के साथ अपनी अभ्यास पुस्तिका में संदर्व और प्रसंख के द्वारा लिखेंगे। अब अगले चेप्टर पार्ठ में हम आपसे समझ करेंगे।